हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वार्म ड्रोन की खासियत यह है कि यह दुश्मन के किसी भी राडार एवं एंटी एयर डिफेंस सिस्टम को धोखा दे सकती है। स्वार्म ड्रोन की सबसे खास बात यह है कि यह ड्रोन पक्षियों की तरह झुंड में चलते हैं, इसलिए यह दुश्मन को आसानी से धोखा देने में सक्षम है। सेना के द्वारा भारतीय स्टार्टअप को लड़ाकू स्वार्म ड्रोन के उत्पादन का ऑर्डर दिया गया है। स्वार्म ड्रोन का मतलब होता है झुंड में एक साथ लयबद्ध तरीके से उड़ने वाले ड्रोन। स्वार्म ड्रोन में सैकड़ों छोटे छोटे ड्रोन से टारगेट पर हमला किया जा सकता है। इन ड्रोनों को हथियार या कैमरों से भी लैस किया जा सकता है। इससे निगरानी भी की जा सकती है या फिर इसके ज़रिए हथियार को दुश्मन के ठिकानों पर गिराया जा सकता है। स्वार्म ड्रोन के ज़रिए सौ ड्रोन का झुंड दुश्मन के इलाके में कम से कम 50 किलोमीटर दूर लक्ष्य को मारने में सक्षम है। सूत्रों के द्वारा बताया गया कि ये ड्रोन एक विशेष वज़न के बम ले जाने में सक्षम है। स्वार्म ड्रोन की खासियत यह है कि ये दुनिया के किसी भी राडार या एंटी एयर डिफेंस सिस्टम को धोखा दे सकते हैं। स्वार्म ड्रोन को रिमोट या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ उड़ाया जा सकता है। स्वार्म ड्रोन में किसी भी तरह के हथियार या कैमरे लगाए जा सकते हैं। स्वार्म ड्रोन में guided, unguided cluster, laser guided, छोटी मिसाइलों के अलावा छोटे परमाणु हथियार को भी स्वार्म ड्रोन में लगाया जा सकता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से स्वार्म ड्रोन की खासियत और और सैकड़ों ड्रोन एक साथ हथियारों के साथ दुश्मन के इलाकों में गिरते हैं तो तबाही मच जाती है। स्वार्म ड्रोन की कितनी रेंज रखनी है ये सेना निर्धारित करती है। अभी तक जिन ड्रोन की रेंज सबसे ज़्यादा है वह 50 किलोमीटर दूर तक जा सकते हैं। इन ड्रोनों को कंट्रोल यूनिट से नियंत्रित किया जा सकता है या फिर यह भी कर सकते हैं कि आर्टिफिशियल से पूरा प्लान ड्रोन में सेट कर सकते हैं और वह दुश्मन के इलाके में जाएगा और तबाही मचा देगा। अब ड्रोन को वापस लाना है या वही आत्मघाती हो जाए, ये इन्हें नियंत्रित करने वाली सेना पर निर्धारित करता है। भारतीय सेना स्वार्म ड्रोन के ज़रिए एयर ड्रॉपिंग, खाना, दवा, गोला बारूद या अन्य आवश्यक सामानों को पहुँचाने के लिए करेगी। इसके साथ ही हमलों में भी इनका इस्तेमाल किया जाएगा।